अब इसमें जितने भी सवाल होंगे इस पे आपको ध्यान रखना है कि एक तो यह चीज all school to college इसका मतलब यह है कि जब भी हम पहले कॉटरेंट की बात करेंगे यानि कि 0 से लेकर 90 डिगरी या कहें 0 से लेकर πाई बाई टू यह हमेशा positive रहेगा सारे के सारे जितने भी है sign, cost, 10 जो भी उठा लेगे जब आप πाई बाई टू से πाई की बीच में बात करेंगे या फिर 90 से लेकर 180 के बीच में आंगल आएगा तो फिर यहाँ पर केवल sign positive रहेगा बागी सारे आप negative कर देगे 180 से लेकर 270 यानि कि 3 पाई बाई टू इनके दर्मियान जो भी उठा आएगे वो सारे के सारे tan positive रहेंगे बागी सारे negative कर देगे आप यहाँ पर चौथे coton में जब आप 3 पाई बाई टू से 2 पाई पे जाएगे यानि कि 360 डिगरी पे जाएगे इसके बीच में अगर कोई angle आता है तो आप केवल cost को positive रखेंगे बागी सब को negative रखेंगे एक और चीज़ जब आप sin 90 प्लस theta करते हैं तो 90 प्लस theta में मतलब यह इधर पे आने वाला है इधर आएगा ना यहाँ पर sin positive होता है तो अब इसको पहले तो positive करते हैं अब आपको क्या करना है 90 प्लस theta में theta यह sign cost में बदलेगा करें नहीं बदलेगा इसको जानना है तो यह ध्यान रखेगा जब भी आपका pi by 2 या 3 pi by 2 के साथ हो या यह कहें 2N प्लस 1 pi by 2 मतलब odd pi by 2 का यहाँ पर number हो और तब आप इसके साथ theta रखेंगे तो sin का आपको cost करना पड़ेगा और यह theta ऐसे किसे आ जाएगा sin यहाँ पर minus plus का ध्यान नहीं देंगे क्योंकि minus plus वाला हम काम यहाँ कर चुके इसके अलाबा अगर आप यह pi और 0 मैं ऐसे करता हूँ pi plus theta करता हूँ क्योंकि मैं आपको sin भी दिखाऊँगा तो sin pi plus theta इसका मतलब वो यहाँ पर आने वाला है sin pi plus theta यहाँ पर केवल 10 positive है तो पहली चीज़ तो आप negative कर दीज़े क्योंकि यहाँ पर 10 positive है sin negative है लेकिन जब आप sin pi plus theta करेंगे तो sin को cos में नहीं बदलेंगे conversion नहीं होगा इसे यह केवल sin ही रहेगा बस minus sin theta हो जाएगा अगेन इस plus minus का कोई value नहीं इस plus minus पर बिलकुमत ध्यान दीजेगा इस plus minus की value वही है कि आप इस से देखेंगे किस quadrant में आ रहा है उस हिसाब से इसका sign रखेंगे तो यह दोनों चीज अगर आप ध्यान में रखेंगे तो आप यह सारे सवाल बहुत आसानी से कर पाएगे सबसे पहला है find the values of the following trigonometric ratios तो जैसे sign 5 pi by 3 है अब 5 pi by 3 क्या होता है 5 pi by 3 अगर इसको आप convert करना चाहें अगर आप pi से ज़्यादा यह कहें कि familiar नहीं है तो सबसे बढ़िया तरीका एक शुरुआत में बता देता हूँ आपको ताकि बाकी आप समझ सकें इसमें हम क्या करते हैं इसको multiply कर देजिए 180 by pi से pi pi cancel हो जाएगा अब मैं इसको degree में change कर रहा हूँ यानि कि 3,6 और 5,6 300 300 अंगल है यह अंगल क्या है 300, 300 कहां आता है 270 और 360 के बीच में आएगा कहीं पर यहाँ पर आएगा ना अंगल 300 इसका मतलब अगर आप इसको 300 अब हमको क्या करना है अब मैंने आपको बताया था या तो pi by 2, pi 2 pi अब 3 pi by 2 के terms में लिखेंगे इसको तो 5 pi by 3 को हम कैसे इस इन दुनों या तो हम 3 pi by 2 प्लस कर सकते है क्योंकि यह 300 आ रहा है या 270 प्लस 30 कर सकते है यह भी तरीका है इसमें भी कोई गलत गलती नहीं है या आप 2 pi यानिól कि 360 माइनस कर सकते हैं कितना 360 में कितना घटाएंगे कि आपका 300 आ जाए 60 घटा दीजे तो 360 माइनस 60 कर सकते है तो यह दोनों तरीके हैं दोनों से आप कर सकते हैं कोई यह एक तरीका नहीं है तो हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं जो sine 5 pi by 3 है इसको हम लिख रहे है sine, अब 2 pi यहने के 360 जैसे मैंने पताया 360 क्योंकि हम radian में चलेंगे 360 लिखना चाहते हैं लेकिन radian में 2 pi होता है अब माइनस कर दीजिए 30 degree 60 degree क्या होता है 60 को अगर आप pi by 180 से मट्लिप्लाय करें तो कितना आता है pi by 3 तो इसको pi by 3 घटा दीजिए तो 2 pi minus pi by 3 कितना होता है ये 5 pi by 3 ही होता है इससे हमें फाइदा क्या हुआ पहली चीज़ तो हमें पता चल गया है कि ये 2 pi से नीचे है 2 pi से नीचे है और यहाँ पर जैसे मैंने बताया आपको all school to college है यहाँ पर किवल cost positive होता है बाकि सब negative होते हैं तो पहली चीज़ तो आप क्या करेंगी यहाँ negative लगाते है क्योंकि ये sine है वो तो negative है यहाँ पर क्योंकि equal cost ही positive हो तो negative हो गया अब इस minus plus की कोई value ने रही कोई value ने रही अब आप देखे कि मैंने आपको बताया था pi हो 2 pi हो जब ये pi 2 pi ये n pi होता है तब ये sine cost में convert नहीं होगा sine cost में convert नहीं होगा तो sine ही रहेगा और किवल आपको ये angle उठा के रख देना है minus plus का भी त्यान नहीं देना है तो sine pi by 3 क्या होता है sine 60 क्या होता है root 3 by 2 ये इसका उत्तर आएगा तो बागी सवाल हम इसी तरीके से करेंगे बागी सवाल यही हमारा एक तरीके से logic रहेगा या approach हमारी ऐसी रहेगी तो एक एक करके इसको आगे बढ़ाया जाए अगला जो सवाल बनता है वो है sine वो है sine 3060 अब sine 3060 अगर आप देखें तो 17 into 360 अगर मैं 17 को गुणा करूं 360 से तो मेरा कितना आता है 6 1 2 0 17 को 60 से मड़ी बाए किया जाए अगर मैं कहूं कि 17 pi 17 pi है वो 6 1 2 0 हो गया तो 17 pi कितना है 17 pi 3 0 6 0 होता है अगर आप 17 को 17 into करिए pi यहने कि वोने t तो आपका बनता है 3060 तो इसको हम 3060 क्या लिख सकते है pi के terms में हम लिख सकते है sine 17 pi अब आप sine 17 pi करें या sine pi करें क्योंकि sine जो है वो periodic function है periodic periodic function मतलब होता है sine n pi equal to 0 sine का कोई भी pi हो याने sine 0 equal to 0 फिर sine pi equal to 0 sine फिर इधर पर आज़े 2 pi equal to 0 फिर इधर पर चले जाए sine 3 pi equal to 0 sine में कोई कितने भी जो n number के pi हो यह 0 होता है यहां आप को कुछ नहीं करना है क्योंकि यह sine n pi n जिसमें 17 है n pi 0 होता है तो आप इसको 0 गोड देंगे नेक्स आते हैं 10 11 pi by 6 अब 10 11 pi by 6 जैसे मैंने आपको बताया कि अगर आपको कोई भी तकलीफ होती है इस pi में समझने में कि यह angle क्या है तो सबसे बड़े आकाम यह है कि pi by 6 है ना तो इससे क्या होगा कि आप देखेंगे pi by cancel होगा तो 11 को multiply करिए 180 से यह आता है 1980 डिवाइड कर दीजिए इसको 6 से क्या आएगा 330 तो आपको समझ में आ गया कि 330 डिगरी की बात हो रही याने किस कॉट्टन की बात हो रही है 330 मतलब यहां तक 300 आ गया 360 यह 360 यहां की बात हो रही है आपकी तो आप क्या करेंगे 330 इसमें यह कर सकते हैं कि या तो आप 360 में से याने कि 2 pi में से 30 घटा दीजे या 270 में 60 जोड दीजे 270 में या तो 60 जोड दीजे तो 330 आ जाएगा 360 में से 30 घटा दीजे तो भी 330 आ जाएगा तो यह भैतर तरीका है 360 माइनस 30 लिख दीजे याने आप लिखेंगे 10 360 माइनस यह क्या हुआ 30 यह ना 330 आ गया लेकिन यह pi के form में दिया है तो इसको pi के form में लिखा जाए 360 कितना होता है और 30 कितना होता pi by 6 होता है अगर 30 कनवर्जन में कोई दिक्कत हो तो इसको सिधा आप 180 by pi by 180 से मोड़ी प्लाय कर दीजे यह जगा 6 pi by 6 अब 10 2 pi minus pi by 6 10 2 pi minus pi by 6 क्या हुआ अब यहाँ पर all school to college 10 यहाँ पर cable cos और sec positive होता है 10 तो negative हो जाएगा तो पहला क्या करना है पहला पहली जो चीज़ करनी है वो आपको सीधा negative कर देना है क्योंकि इस जगा पे केवल कॉस और sec positive है 10 तो इधर positive 3rd quadrant में यहाँ पर हम आगे 4th quadrant में 2 pi minus pi by 6 में थब से पहले यहाँ minus कर दीजे फिर इस minus plus sign को भूल जाएए अब देखे 10 जब 2 pi होता है जब भी 2 pi n pi होगा तब 10 अपना conversion नहीं करेगा 10 convert नहीं होगा तो 10 10 ही रहेगा और इस pi by 6 को इसके साथ लिग भी जाएगा minus 10 pi by 6 10 pi by 6 की value आप जानते हैं यानि 10 ये कितना हुआ हो pi by 6 मैंने आपको बताया था pi by 6 इसका मतलब क्या होता है 180 by pi तो 6 3 10 30 10 30 क्या होता है 1 by root 3 तो ये हो जाएगा minus 1 by root 3 इस तरीके से या आएगा अगला जो है उसमें है 10 cos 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 minus 1 1 2 5 अब ये कैसे बनेगा इसमें थोड़ा सा ये समझना पड़ेगा देखिए सबसे पहला सबसे बढ़िया तरीका है कि 1 1 2 5 है ना इसको आप डिवाइड कर दीजे 180 से सबसे अच्छा तरीका ये होता है और देखिए difference क्या आ रहा है अगर मैं 1 1 2 5 1 1 2 5 को डिवाइड करूँ 180 से और मैं देखो कि remainder कितना आ रहा वही remainder तो main है जो इसमें जोडना पड़ेगा वह remainder तो वही main है तो अगर मैं 6 into pi करूँ मतलब अगर मैं 6 से इसको डिवाइड करूँ मैं इसको करता हूँ 180 into pi 180 into 6 तो 180 into 6 बनता है 1080 और 1080 को आप 1125 से मोड़ी सब्ट्राइक कर दीजे या क्योंकि minus में आना है देखेगा minus में आना है क्योंकि minus 1125 दिया हुआ है तो अगर मैं इसको minus 1125 यानि कि इनका difference निकालने की कोशिश करूँ तो मुझे समझ में आ रहा है कि इसमें 45 का difference है 45 अगर इसमें add करें तो 1125 हो जाता है और चूंकि यहाँ पन negative है तो हम क्या करेंगे पहले तो 1125 को आप ये बना लेजे कैसे आप लिखेए cos minus को रहने दीजे कोई दिक्कत नहीं minus को रहने दीजे अब इस 1125 और 1080 का use करते 1080 और 45 का use करते है 1125 बना लेजे व्योंकि 1080 पाई का multiple है 45 degree की value हमें पता है तो इसको हम लिखेंगे 6 pi plus pi by 4 6 pi क्या हुआ ये हुआ 1080 pi by 4 क्या हुआ 45 degree तो हो गया 1125 minus यहाँ पर लगा हुआ अब आप जानते हैं कि cos minus theta plus cos theta होता है sin minus theta minus n theta होता है यह हम पढ़ चुके हैं जान चुके हैं तो इसकी जगा आप सीधा cos minus theta is equal to cos theta लिख सकते हैं 6 pi plus pi by 4 अब आप देखें सबसे पहली चीज कि यहाँ पर ये 6 pi क्या है ये 6 pi जो है चाहे आप कितने भी n pi चलाते रहिए कितने भी n pi चलाते रहिए तो cos है वो किस जगा repeat होता है cos is a periodic function तो कितना भी 6 pi ये n pi आता रहे cos तो cos 6 pi अच्छा इसका ये पहले sign भी देख लेंगे 6 pi plus pi by 4 तो 6 pi plus pi by 4 याने कि ये 6 pi pi 0 pi 2 pi तो 6 pi यहीं कहीं आएगा और 6 pi में आप कुछ आइड कर रहे है याने कि ये positive रहेगा तो cos negative नहीं जो होगा देखें, pi यहाँ पर होगा 0, फिर pi, 2 pi, 3 pi, 4 pi, 5, 5, 6 pi 6 pi मतलब यहाँ की बात कर रहे है यहाँ पर सारे के सारे positive होते है तो cos में अगर 6 pi में कुछ भी add कर रहे है तो cos positive रहेगा तो पहले तो positive कर दीजे अब cos को लिख दीजे क्योंकि n pi है तो cos sign में चेंड नहीं होगा और सीधा pi by 4 लिख दीजे तो cos pi by 4 कितना होता है 1 by root 2 यह इस का answer है अब इसमें है 10, 315 लिखें अब इसमें क्या करेंगे जल्दी जल्दी करते हैं कि concept हमने काफी कवर कर लिया है 315 को हम लिख सकते 180 minus 45 360 minus 45 360 minus 45 360 को 2 pi लिखिए इस pi by 4 लिखिए 45 को अब 10, 2 pi minus pi by 4 आप जानते हैं कि all school to college में जब 2 pi अने कि 360 से नीचे आएंगे इस जगा पे तो यह negative हो जाएगा फिर इसके बाद आईए sin 510 degree पे 510 degree कितना होता है? 3 pi 3 pi कितना हुआ? देखे 3 pi मतलब होता है 3 into 180 और 3 into 180 होता है 540 degree तो यह 540 degree में 30 घठाना है 540 ही हो गया minus pi by 6 यह 30 degree है यह 540 है 540 में 30 degree घठा दीजए sin 3 pi minus pi by 6 अब sin में जब 3 pi आता है तो आप जानते है 3 pi minus pi by 6 मतलब 540 यह है 0 यह है pi अब किस पे आ गया? 3 pi 0 pi पर हमेशा यह और यहां पे आएंगे even यहां पे आएंगे धियान रखेगा हमेशा और pi यहां पर आएगा तो यह और pi है और इस 3 pi को फिर हटा दीजे सीधा pi by 6 लिखिए sin pi by 6 होता है sin 510 degree sin 510 degree में बिल्पली यही काम करेंगे 510 को लिखेंगे 3 pi minus pi by 6 अब 3 pi minus pi by 6 sin 3 pi इसका मतलब आप 0 pi और उसके बाद 2 pi और 3 pi तो 3 pi यहां है इससे आप कुछ घटा रहे है इसका मतलब sin positive रहेगा sin positive रहेगा इसका मतलब 3 pi को पहले तो भूल जाइए sin pi by 6 लिखिए यह सब करने के कुछ ज़रूरत नहीं है क्योंकि 3 pi आप जान रहे है 3 pi यहां इससे कुछ घटाएंगे तो sin positive में रहता है क्योंकि इस coordinate में sin positive है तो sin pi by 6 लिख दीजे प्लस कर दीजे और इसको भूल जाइए इसको क्यों क्यों भूल जाइए क्योंकि आप already coordinate में आ चुके है और sin को cos में चैन नहीं करना है क्योंकि 3 pi है अगर यह pi by 2 होता या 3 pi by 2 होता तब आप sin का cos करते यहाँ कोई करने के विशक्ता नहीं सीधा sin pi by 6 लिखिए यह हाँ होता है अब है cos 570 degree cos 570 degree मतलब सीधा 540 में 30 हैड करना है तो 3 pi plus 5 by 6 अब आप किस coordinate की बात कर रहे है 3 pi मतलब यहाँ मैंने बताया था आपको कि जो even यहाँ पर आप 0 2 pi और 3 pi और यहाँ पर आएंगे यहाँ पर आएंगे आप क्या कर रहे है 3 pi यानि कि इस जगस पे आप pi by 6 यानि कि 30 आइड कर रहे है यहाँ पर आएंगे यह है all school to college 10 यहाँ positive होता है बागी सब negative होते है तो पहले तो आप negative लगा दीजे इसके आगे पर negative लगा दीजे और 3 pi को भूल जाइए क्योंकि आप पता कर चुके हैं कि 3 pi से क्या होने वाला है cos pi by 6 करेंगे क्योंकि यह 3 pi है मैंने बताय था pi, 2 pi, n pi इस पे कोई change नहीं होता है cos, cos ही रहेगा आप यहाँ पर लिखे cos इस plus minus को भूल जाइए pi by 6 कर दीजे pi by 6 की वाली होती है root 3 by 2 minus root 3 by 2 बाद है इसके बाद sin है minus 330 minus को पहले भूल जाइए sin लिखे minus को ऐसे रहने दीजे 330 को कैसे लिखेंगे 330 होता है 360 minus 30 degree 360 होता है 2 pi और इसमें pi by 6 जाने कि 30 degree minus कर दीजे अब 2 pi अब आप देखिए sin minus sin minus theta क्या होता है sin minus theta होता है minus sin theta पहले तो इस minus को उटा दीजे यहाँ minus लगा दीजे अब आईए इस पे 2 pi minus pi by 6 आप 2 pi यहाँ पर है इस से नीचे आ रहे है 2 pi में कुछ घटा रहे हैं इस quadrant की बात कर रहे है यहाँ पर किवल यहाँ पर क्या होता है किवल I'll all school to college किवल cost positive होता है तो sin negative होगा तो minus बहार ले लिजे मतलब minus लगा दीजे तो minus minus हो जाएगा प्लस अब आप 2 pi को भूल जाएगे क्योंकि आप already आप quadrant पता कर चुके है तो आप इस सीधा sin pi by 6 लिखिए sin pi by 6 लिखिए होती हाफ कोजेक minus 1200 1200 कैसे होता है अब इसको वही आपको 180 से करना पड़ेगा तो आप देखें कि अगर हम pi को यानकि 180 को 7 से multiply करते हैं तो हमारे पास आता है 1260 1260 आता है 1260 यह 1200 कैसे मनेगा 1260 में हम 60 गटाएंगे क्योंकि यह cos minus है तो cos में इस minus को रहने दीजे और इसको लिख दीजे 1260 minus pi by 60 degree इसका मतलब 1260 है 7 pi 7 pi minus 60 यह नहीं pi by 3 यह हो गया अब cos minus theta होता है plus cos theta cos minus theta होता है oh cosec cos minus theta होता है cos theta क्योंकि sin minus theta minus sin theta होता है इसलिए cos, cosec और sin एक जैसे चलता है तो पहले तो यह हम minus लगा दीजे और अब आप अंदर आजएगे cosec अब 1260 हो जगा 7 pi और minus pi बैता है अब जैसे मैंने बताया था आपको कि all sin to cos में जब आप 7 pi करते हैं यहाँ even आता है हमेशा इस जगा पर odd आता है यह even आता है यह odd है मतलब आप यहाँ पर है और आप कुछ minus कर रहे हैं इसका मतलब इस quadrant में जा रहे हैं तो cosec और sin यहाँ पर positive होते हैं तो आप negative रहने देंगे इसको 7 pi को भूल जाएंगे cosec के साथ pi by 3 लग जाएगे 10 minus 585 तो 585 कैसे बनेगा आप देखिए 180 को अगर हम 3 से मड़ी प्राय करें तो क्या बनता है 540 यह है 585 यानि कि आप क्या कर रहे हैं कि 540 में 85 है तो 45 आप इसको कैसे लिखेंगे 10 minus को रहने देजे पहले 10 minus theta होता है minus 10 theta 10 minus theta को रहने देजे इस 540 plus pi इसको लिख दीजे 540 होता है 3 pi और यह 45 होता है pi by 4 यहां तक हो गया अब यह जैसी हमने किया 10 minus theta minus 10 theta होता है तो minus को रहने आई अब 10 3 pi मतलब क्या होता है 3 pi मतलब आप देखिए यहां पर even होते हैं odd होते है तो इस 3 pi में आप कुछ add कर रहे है इस जगा पे कुछ add कर रहे है मतलब आप 3rd quadrant की बात कर रहे है 3 pi में जब add कर रहे है तो इस सीधा सा मतलब है कि यहां पर 10 positive होता तो इसका कोई sign change योगे minus ही रहे है और फिर इसको बुल जाए है इसको बुल जाए क्योंकि आपने coordinate पता कर लिया आप 10 pi by 4 पर आईए 10 pi by 4 क्या होता है 1 तो minus होना जाएगा इसका minus बाहर था यह 1 है ऐसी cos 55 है 855 में 5 pi 5 pi क्या होता है 180 को आप multiply कर यह 5 से तो बनता है 900 900 में 900 है यह 900 में से आप 45 यह है 855 5 pi minus pi by 4 तो cos 5 pi minus pi by 4 जैसे मैंने आपको बताया था कि यह 0 है यह pi है सारे odd pi यहाँ पर आएंगे सारे even pi यहाँ पर आएंगे तो cos 5 pi minus 5 by 4 यानि कि 5 pi इस जग़ा पर आएगा और minus pi by 4 यहाँ आप यहाँ पर कुछ माइनस कर रहे है मतलब इस coordinate की बात हो रहे है यहाँ पर all school to college अब यहाँ पर cos क्योंकि यहाँ पर केवल sign positive होता है बाकि सब negative होते है तो cos को थो पहले negative कर दिए इस 5 pi को भूल जाए है क्योंकि आपने negative बना दिया 5 pi का मतलब यही था अब आप आप लाईए cos pi by 4 सब्सक्राइब क्या होता 1 by root 2 minus 1 by root 2 है जाएगा sign 1845 1845 तो 1845 अब जैसे मैंने आपको बताया पहले 180 को देखे multiply करके क्या बनता है 180 को अगर मैं 10 से multiply करता हूं तो 1800 आता है तो 1845 को कैसे लिख सकते है 1800 प्लस 45 यानिसको हम लिख सकते है sign यह 10 pi प्लस 45 यानिसको भूल जाएगे यह साइन को और इसको भूल जाएगे आपको क्यों sign pi by 4 करना है वो होता बनवारी तो बस फिर आपका cos 1745 1745 जैसे अभी हमने क्या किया 1800 में से 45 एड़ किया यहां पर 1800 में से 45 घटाना है अब यहां cos ही है अब 1800 मतलब आप 10 pi कह रहे है और यह है pi by 4 अब 10 pi मतलब क्या हुआ आप यहां पर आगे गई इससे आप कुछ घटा रहे है इसका मतलब यहां पर 10 के वल पॉजिटिव होता है cos तो negative होगा तो पहले तो आप negative बना लिए इस 10 pi को और sign को भूल जाए cos लेकिए pi by 4 cos pi by 4 होता है 1 by root यह इसका उतर होगा अब आए आप 45 30 पे 4530 मतलब क्या है अगर आप 180 को multiply करेंगे 25 से तो बनता है 4500 तो 4500 में 30 side करना है यह हो जाएगा आपको 25 pi और यह हो जाएगा आपका pi by 6 तो sine 25 pi plus pi by 6 तो हो जाएगा all sine to cos 25 pi यहाँ आने वाला है क्योंकि यहाँ सारे odd pi आते हैं यहाँ सारे even pi आते हैं 25 pi में कोई जोड रहे हैं इसका मतलब आप इस quarterand की बात कर रहे हैं तो third quadrant में आते हैं आपके वाल 10 positive होता है बागे सब negative होते हैं तो सबसे पहले तो negative sign लगा देगे negative sign लगाते हैं आप यह दोनों भूल जाएगे इसका मतलब आप sine pi by 6 पाएगे sine pi by 6 क्या होता है half माइनस half हो जाएगे सवाल है वो यह कहता है कि एक आपको equation दी हुई है tan 225 और into cot 405 plus tan 765 और cot 675 आपको बताना है कि यह 0 है तो 225 क्या होगा 225 का मतलब क्या होगा इसको हम हमेशा 180 के हिसाब से रखते हैं सबको 180 यहने pi के multiple में रख देगे यह 225 हुआ है आपका 180 और 45 को add करिए तो pi plus pi by 4 हो गया cot क्या हुआ 405 क्या होता है 360 और इसमें 45 add कर दीजे यह हो गया tan 765 4 pi 4 को 180 से multiply करिए तो अगर हम 180 को 4 से multiply करते हैं तो हमारा आता है 720 720 में आप 45 add कर दीजे 675 675 कैसे होगा आप इसी में जैसे में आपको बताया 720 इसमें 45 घटा दीजे तो 675 बन जाएगा तो अब आप आईए इधर पे all school to college आप देखे pi plus pi by 4 अब आप इस quadrant की बात कर रहे हैं यह 0 होता है pi by 2 pi और यह होगा 3 pi by 2 ध्यान रखिएगा कि सारे even pi यहाँ पर आएंगे सारे odd pi यहाँ पर आएंगे यह odd pi है 1 है इसमें तो pi plus मतलब आप इस quadrant की बात कर रहे हैं यहां केवल cos positive होता है बागी सब आपके negative होते हैं केवल all school to college में cos केवल positive होगा बागी सब negative होगा तो आप यहाँ पर क्या करेंगे पहले तो यहाँ पर 10 pi pi by 4 में यहाँ पर minus कर देंगे और 10 लिखेंगे और pi by 4 कर देंगे यहाँ पर आएंगे अब cod 2 pi plus pi by 4 2 pi आप यहाँ पर आगे यहाँ पर तो सारे positive होते हैं तो इसके से केवल आप cod pi by 4 कर देंगे अब 10 4 pi plus pi by 4 4 pi फिर से आप यहाँ पर आगे यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर 10 pi by 4 मिलेगा और फिर यहाँ पर 4 pi minus pi by 4 4 pi क्या होगा फिर से आप यहीं पर आगे और 4 pi minus pi by 4 मतलब इस codern की बात कर रहे हैं सारे जो odd pi है वह यहाँ पर आएगे सारे even pi यहाँ पर आएगे 4 pi इधर आएगा इससे कुछ minus कर रहे है क्योंकि यहाँ 10 positive होगा तो यह cod जो है आपको positive में मिलेगा pi by 4 आप देखे 10 pi by 4 से cod pi by 4 काट देजे क्योंकि cod pi by 4 होगा 1 by 10 pi by 4 इसी तरह किसे यह दोनों cancel हो जाएगे केवल आपका minus 1 यहाँ बनेगा अब देखें यह है minus 1 और यहाँ पर क्या बना plus 1 यह दोनों कट गए यहाँ पर बीच में plus का sign यहाँ पर minus 1 है और यहाँ पर आपका plus 1 बचा minus 1 और plus 1 कितना हो जाएगा जी इसमें आपको sign 8 pi by 3 cos 23 pi by 6 और plus किया गया है यहाँ पर cos 13 pi by 3 और sign 35 pi by 6 तो इसमें कैसे करेंगे हम पहले तो हम यह बना लेते हैं all school to college साथ में यह देखिए कि 0 और pi जितने भी odd pi हो यहाँ आएंगे जितने भी even pi हो यहाँ आएंगे यह sign 8 pi by 3 अब 8 pi by 3 हमने समझ में नहीं आता है तो इसका तरीका क्या है मैं एक बताता हूँ आपको एक और 35 pi by 6 भी दिख लेंगे 8 pi by 3 है angle समझ में नहीं आ रहा है तो इसको पहले तो 180 by pi से डिवाइट करते है pi pi cancel 3 6 is 80 6 is 40 400 से डिगरी हो गया 400 से डिगरी किस तरीके से हम ऐसा कोई इसमें करेंगे कि हमारे पास वो value आ जाए जो 3 pi से related है और इसके साथ हम ऐसी value ले आएं जो हम निकाल भी सकते हैं तो अगर मैं 180 को 3 से multiply करता हूँ तो आपका 540 आता है 540 में से अगर 60 घटा दिया जाए तो 480 आ जाएगा तो यही पर हम 540 को लिखेंगे इसको हम sign लिखेंगे 540 माइनस 60 540 को अगर आपको बदलना है फिर से तो 540 को आप pi by 180 से मुणिताएगा इसी तरीके से आप 60 को भी करेंगे तो pi by 3 आ जाएगे तो यह आपका 540 जो यह 3 गुना जाता है तो 3 pi माइनस pi by 3 ऐसे लिखते हैं इसको तो sign 3 pi माइनस pi by 3 इसी तरीके से यह 23 pi by 6 हो जाएगा 4 pi माइनस pi by 6 cos 13 pi by 3 हो जाएगा cos 44 pi plus pi by 3 अब यह sign 35 pi by 6 एक example आ ले लेते हैं यह 35 pi by 6 ऐसा नंबर है जो हमें समझे नहीं है इसको कैसे लिखे है pi के form तो यहाँ पर हम सबसे पहले इसको 180 by pi से मढ़ी पाएगा pi पाएगा 6 3s are 18 यह आपका 6 3s are 18 तो 35 into 30 आ गया तो 35 into 30 होता क्या है यह होता है 1050 तो 1050 को हमको इस form में लखना है कि pi में कुछ घटाएंगी है या बढ़ाएंगी तो आप देखें अगर इसको हम 180 को 6 से बड़ी पाएगा करते है तो आपका बनता है 1080 1080 को अगर हम माइनस कर दें उसमें माइनस कर दें 30 तो एक 1050 मन जाएगा 1080 कितना पता है मैंने 6 pi और 30 कितना है pi by 6 तो बस इसको इसी तरीकस लिख दिए 6 pi माइनस pi by 6 यह आपका sign हो जाएगा अब इनके angle बगर देखते है सबसे पहले sign 3 pi माइनस pi by 3 3 pi कहाँ पर आएगा यह pi है यह आपका 2 pi 3 pi 4 pi सारे even यहाँ पर आएगे सारे और यहाँ पर आएगे sign 3 pi माइनस pi by 3 sign 3 pi मतलब यहाँ पर इस जगब बे जा रहे है sign positive हो जाएगा यहाँ पर sign लिखे pi by 3 कोई sign change करने के जरूत नहीं है sign pi by 3 अब इदर पहिए cos 4 pi माइनस pi by 6 यहाँ पर 4 pi इदर पह आएगा इसके नीचे जा रहे है यहाँ पर minus कर रहे है तो cos यहाँ positive होता है तो sign change करने की जरूत नहीं cos pi by 6 लिखे जिए सिबा अब यहाँ पर आएए cos 4 pi plus pi by 3 4 pi मत यहाँ पर आगे cos को इसमें यहाँ पर add हो रहा है कुछ इसका मतलब first quadrant की बात करें first quadrant में सारे के सारे positive होता है तो cos pi by 3 यहाँ पर आएए sin 6 pi minus pi by 6 अब sign पर आएए 6 pi यहाँ होगा और आप minus 6 जब 6 pi पर आ रहे हैं यह यहाँ होगा 6 pi minus even है ना 6 pi minus इसका मतलब आप 4th quadrant की बात कर रहे हैं यहाँ पर sign नेकाए यहाँ केबल Cos positive होगा तो यहाँ आपर लिखेंगे minus sin pi by 6 अब sin pi by 3 होता है root 3 by 2 cos pi by 6 होता है root 3 by 2 यह minus में यहाँ लेता हूं cos pi by 3 होता है half sin pi by 6 होता है half root 3 by 2 root 3 by 2 कितना होगा 3 by 4 वे कितना होगा 1 by 4 3-1 by 4 कितना होगा? 3-1 by 4 तो इसका 2 by 4 ये 2 by 4 है sorry, 1 by 2 1 by 2 हाजागा इसका कोस 24 है कोस 55 कोस 125 कोस 204 और कोस 300 इसको पताना है हाफ है 24 को ऐसे रहने दीजिए इस 204 का लिखे 180 plus 24 तो कोस 180 plus 24 ये आपको हमेशा बनाना पड़ेगा कॉस 55 को ऐसे रहने दीजिए कॉस 125 को लिखे 180 minus 55 ये 125 होता है यहाँ पर कॉस 300 है तो इसको लिखे 180, 180 minus sorry, 250 360 minus 60 लिखे तो ये आ गया अब कॉस 24 तो यहीं है कॉस 55 यहाँ है कॉस 5 plus 24 देखे पाई आप यहाँ पर है पाई प्रस 24 मतलब 10 यहाँ पर positive होता बागे negative होता है तो इसके आगे minus लगा रहे है minus cos 24 यहाँ पर आए cos πाई मैनस 55 πाई कितना है यहाँ पर यहाँ पर जाएंगे πाई मैनस 55 मतलब यहाँ पर पाई की बात हो रही है कि अगे positive होता है इसके बताब cos negative होगा यहाँ negative लगा cos 2 pi minus 5 by 3 यह 2 pi है यहाँ पर इसके नीचे आ रहे है cos यहाँ positive है तो यह cos pi by 3 आएगा इसको इससे कर दीजे इसको इससे कर दीजे कि यहाँ पर 3 आएगा वो half होता है next है 10 minus 225 cos minus 405 minus 10 minus 765 और cot 765 तो यह ध्यान रहे कि 10 minus theta होता है minus 10 theta ऐसे ही cot के लिए है तो जहाँ जहाँ आपको minus दिख रहा है जिसे 10 minus theta है तो minus 10 theta कर दीजिए cot minus theta है तो minus cot theta कर दीजिए यह minus minus वैसे plus हो जाए 10 minus theta है तो इसको minus 10 theta कर दीए और यह cot positive में है तो इसको ऐसे लिख देगे यह minus जो है यह आपने इसे बाहर लिया तो यह minus minus बन के यह plus हो जाए तो यह आपका हो गया plus अब आईए 10,2,2,5 पे इसको लिख सकते है 180 पे 45 जोर सकते है फिर यहाँ पर आईए 10,7,65 यह होता है 4 pi याने कि 4 pi क्या होता है आपका 720 तो 720 में आप 45 जोर रहे है 720 प्रस 45 यहाँ पर कितना है 765 यह भी 4 pi यह 675 है तो 675 क्या होगा आप 720 में से 45 गटा लिख अब यहाँ पर आईए मैनस प्लस साइन तो यहाँ पर समझ में आगया यह मैनस मैनस कैंसल इसका मैनस यहाँ आगया अब 10 pi प्रस 5 बैफ 4 है यह all school to college pi में कुछ जोड रहे हैं pi में कुछ जोड रहे है यह 0 है pi है pi में कुछ जोड रहे है 10 positive रहेगा cot भी positive रहेगा यहाँ पर लेकिन यहाँ पर आप कर रहे है 2 pi माइनस pi बैफ 4 2 pi यहाँ पर है माइनस pi बैफ 4 कर रहे है cot 2 pi याने 360 है उसमें जोड रहे है pi बैफ 4 जोड रहे है cot में जब हम जोड रहे है 2 pi में यहाँ पर आ रहा है यहां पर सब positive होते हैं तो cod भी positive ना है यहां पर यह 10, 4 pi यहां पर 4 pi में जोड़े हैं 10 में मदब कुणकि यहां सारे positive होते हैं तो यह 10 यह रहे cod 4 pi minus 5 by 4 4 pi यहां पर है और यहां पर आप नीचे की तरफ आ रहे हैं 4 pi में 5 by 4 घटा रहे हैं तो आप यहां पर कियों, cost positive होता है याझनिकि यह negative होता है यहां पर यह negative होता है यह negative यहां ले आईए, tan, 5 by 4, cot, 5 by 4 cut के 1 हो जाएगा tan, 5 by 4, cot, 5 by 4 cut के 1 हो जाएगा, यह 1 है, यहां पर minus इसका आ गया था, 1 minus 1 0 हो गया Next है, cost 570 sin 510 और sin minus 330 और cost minus 390. यह देदा साइन साइन साइन, तो यह हम निकली आएगा और यहाँ प्लस को मायनस largest Потом inglés इसके बाद 570 को लिख सकते हैं आप 3 3 pi प्लस pi by 6 इसका मतलब यह है कि 180 into 3 यह वो होता है 540 540 में 30 जोड दिया यहाँ पर क्या किया आपने इस जगा पे 3 pi याणि 540 में आपने 30 घटा दिया ऐसी sign 330 है sign 330 को आपने 360 minus 30 कर दिया यहाँ बद 390 है याणि 360 में 2 pi में pi by 6 जोड दिया अब 3 pi याणि कि यह odd है 3 pi में आप जब कुछ जोड़ेंगे तो cos यहाँ पर negative होता है तो यह तो negative हो जाएगा यह चीज negative आई sign pi है sign 3 pi minus pi by 6 3 pi odd यहाँ पर आएगा 3 pi minus pi by 6 इसका मतलब यहाँ पर sign positive है तो यह positive रहेगा यह क्यों एक negative देगा minus sign चली रहा है sign 2 pi minus 5 by 6 2 pi यहाँ पर है नीचे की तरफ आईए 2 pi minus 5 by 6 यहाँ पर cos ही positive होता है इसलिए sign भी negative देगा यह negative देगा अब cos 2 pi plus 5 by 6 cos 2 pi यहाँ पर है 5 by 6 सारे positive होते हैं all है यहाँ पर तो cos अपना 5 by 6 ही देगा तो sin pi by 6 cos 5 by 6 minus में आगया और यह plus में sin pi by 6 cos pi by 6 यह दोनों cancel हो जाएगी जिर्वाल है फिर है 10 11 pi by 3 minus 2 sin 4 pi by 6 minus 3 by 4 cos 2 pi by 4 plus 4 cos 2 17 pi by 6 इसको जैसे लिखेगे 10 11 pi by 3 है यह 11 पर दे तो यह बराना दिता हूँ all school to college 11 pi by 3 है 11 pi by 3 का मतलब क्या होता है 11 pi by 3 को समझ गी यह में नहीं समझ में आ रहा है कौन सा अंगल 180 by pi से मुणिप्लाइ करता हूँ इसको 11 into 180 by 360 हो गया तो यह आपका 660 निगरी हो गया इसका मतलब आपने 66 ने, सुरी 11 को मुणिप्लाइ किया 60 से तो 660 आ गया 660 कैसे बनाएंगे आप जानते हैं कि जो 4 pi होता है यह निगे 4 into 180 होता है वो कितना होता है 720 720 में से अगर आप 60 घटा दें तो 660 हो जाएगा यह तो करना है तो 660 हो जाएगा इसलिए 4 pi minus pi by 3 720 minus 60 4 pi by 6 तो डारेक्ट आप जो 2 pi by 6 है इसको आप डरेक्ट लिख सकते हैं 2 sin 4 pi by 6 इसको आप लिख सकते हैं कितना है 4 pi by 6 इसको आप 4 pi by 6 को इसको 2 sin 2 pi by 3 लिख सकते हैं तो minus 3 pi by 4 कोजेक स्क्वार pi by 4 की value आप जाएगते हैं sin pi by 4 sin 45 की value होती है root 2 कोजेक की हो जाएगी root 2 कोजेक की root 2 root 2 कहा हो स्क्वार करती है यहाँ पर हो गया cos 17 pi by 6 17 pi by 6 होता है 3 pi minus pi by 6 अब यह देख लिएगा 6 is 18 18 pi minus pi by 6 17 pi by 6 17 pi by 6 को मुणिपाए करी 18 pi से आपको angle आएगा देखेगा कैसे बनता है तो यह 3 pi minus pi by 6 बनेगा अब यहाँ पर देखे 10 4 pi minus pi by 3 4 pi आप यहाँ पर होंगे इसके नीचे आ रहे हैं इसका मनलब 10 negative नहोंगा negative कर दीजे 10 pi by 3 यह हो गया minus 2 अब 2 pi by 3 को आपने लिखा pi minus pi by 3 pi minus pi by 3 क्या देगा आपको यहाँ पर आप pi पे है pi minus pi by 3 और sine है यह तो यह sine change यह होगा आपके वाद 2 तो रहेगा इसको sine pi by 3 कर देगा 10 pi by 3 के वाली होती है root 3 तो minus root 3 आ गया यहाँ पर आएगे 3 by 4 और यह root 2 का whole square 2 हो जाएगा तो 2 to the 4 यह आपका आएगा minus 3 by 2 यहाँ पर बढ़ते है 4 cos square pi by 6 आप जानते हैं cos pi by 6 या cos 30 की value होती हो root 3 by 2 इसका square कर देज़े root 3 by 2 का whole square यह होगा 3 by 4 4 यहाँ पर already है 4 4 कैसे अब minus root 3 minus root 3 और यह आपका root 3 by 2 और यहाँ पर बन गया आपका 3 इसको हम solve करेंगे तो 3 minus 4 root 3 by 2 यह आएगा solution आपके सामने है यह होगा basic चीज यह हम पर जो मैंने आपको बताई वो यह है कि कैसे हम इसको negative positive करेंगे क्योंकि एक आप negative positive दोदर हो गया तो सवाल का result नहीं आपके next वाले में है 3 sin 5 by 6 sec 5 by 3 minus 4 sin 5 by 6 cot 5 by 4 इसको पताना है 1 है तो कैसे करेंगे देखे already values में निव हुई क्योंकि sin 5 by 6 हम जानते है यह हम बात करें sin 30 के half sec 5 by 3 sec 5 by 3 यह आप cos 60 की बात कर रहे है तो cos 60 अगर half होता है तो sec 60 60 जो है 1 हो जाएगा 2 हो जाएगा यहां तो ठीक है 4 है अब cot 5 by 4 की value तो पता है हमें 1 यह 5 5 by 6 को अब लिखेंगे 5 minus 5 by 6 5 minus 5 by 6 के मतलब इस यहाँ बात कर रहे है आप जानते हैं कि sign यहां पर positive होता है तो कोई sign चेंड यह होगा सीधा sign 5 by 6 लिखेंगे sign 5 by 6 के value होती हाफ यह 1 गया यह 5 by 6 की बात हाफ आया यह 4 है 4 into 1 by 6 हैने की हाफ 2 to the 4 यह बनेगा 3 3 minus 2 बनेगा 1 यह बना जाएगा अगला जो सवाल है इसमें है cos जो left hand side है वो है cos 2 pi plus theta cosect 2 pi plus theta 10 pi by 2 plus theta और नीचे है sec और यह cos और यह cot अब इसमें क्या है कि पहले all school to college कर देते है आप यह देखें कि अगर यह pi है 0 और pi है यहां पर सारे odd pi आएंगे यहां पर सारे even pi आएंगे यहां आपके pi by 2 आएगा यहां 3 by 2 आएगा इस तरीके से सारे odd pi by 2 इस तरफ आएंगे तो अगर कोई pi by 2 वाला term है तो 10 को cot में change कर देगा लेकिन अगर 2 pi वाला term है तो फिर हम 2 pi वाले को cos को cos ही रखेंगे conversion नहीं होगा तो इसी तरीके से अगर आप देखे 10 pi by 2 प्लस थीटा है यह convert हो गया cot में और pi by 2 अब यह 10 pi by 2 जैसे ही आपने देखा तो minus कर दिया cot कर दिया लेकिन जो minus कहां से आया आप देखे यहां पर 10 pi by 2 प्लस थीटा इसका मतलब इस coordinate की बात हो रही है यहां पर scale sign positive होता है बाकि सम negative होते है इसलिए इसको minus काट कर दिया sec pi by 2 प्लस थीटा जहां आपने pi by 2 दिखा वहाँ sec को पहले कोजेक कर दिया अब sign की बारी आती है जहां पर pi by 2, 3 pi by 2 या 2 and plus 1 pi by 2 और pi by 2 के आपको multiple दिखे यहां पर वहाँ पर आप क्या करेंगे sec को कोजेक में बदल देंगे और sec pi by 2 प्लस थीटा का मतलब है यह भी second quadrant की बात हो रही है second quadrant में केवल sign plus होता है sec तो नहीं होता है तो इसलिए negative आएगा तो हमने किया क्या कि यह 10 pi by 2 प्लस थीटा की जगा minus cot थीटा रखा और sec pi by 2 प्लस थीटा की जगा इस जगा पे minus cos थीटा रख दिए यहां तक ठीक है अब cos 2 pi प्लस थीटा अब cos 2 pi यहां पर आता है cos 2 pi प्लस थीटा all positive cos थीटा कुछ chain नहीं होगा क्योंकि यह n pi है n pi अगर n pi यहां पर आता है इस जगा पे यहां पर अगर आपका n pi आता है तो फिर कोई chain यह होगा conversion नहीं होगा तो cos का cos ही रहेगा यह थीटा आजाएगा इस तरीके से cos का cos थीटा ही रहेगा थीटा आजाएगा ऐसी cos का cos थीटा ही है और cot यहां पर आपका है cot pi plus theta again pi plus theta cot pi plus theta पे यहाँ पर आजाएए अब जैसे cot pi plus theta पे यहाँ आएगे यह tan है tan और cot यहाँ पर positive होते है यहाँ पर cot theta ही आएगा इससे आपको क्या-क्या मिलेगा cos से cos काट डीजे, kozak से kozak काट डीजे cot से cot काट डीजे, negative से negative काट डीजे only one बन जाएगा यह one है इस cancer फिर कोzak 90 plus theta cot 50 plus theta ऐसी 10 180 plus theta sec 180 minus theta ऐसी नीचे है अब इसको आपको बताना है कि यह 2 है तो all school to college यह चीज हमेशा आपको ध्यान में रखने पड़ेगी सारे सवालों में यह जरूर है सबसे पहले समझेए कि कोzak 90 plus theta क्या होगा 90 plus theta मतलब यह coordinate cos sin positive होता है तो इसको आप पहले तो आप positive विकर दीजे लेकिन आप देखें यह 90 है यानि कि pi by 2 है मैंने बताया था कि pi by 2 3 pi by 2 या n pi by 2 का अगर multiple यहाँ पर आता है तो इसको kozak को आप change कर देंगे sec में positive इसलिए आगे है क्योंकि इस coordinate में kozak में आईए kozak में देखें 90 plus theta kozak आप देखें again kozak और sign यहाँ positive होते है हम इस coordinate की बात कर रहे है kozak 90 plus theta kozak क्योंकि 90 plus theta है pi by 2 का अगरा रहा है तो आप इसको sec कर देंगे ten 180 फिटा पर आइए 180 में फिटा बते हैं पाई की बारे हम बात हो रही है 1080 मानिस theta अब tan 180 मानिस theta यहाँ होता है negative क्योंकि आप note one sign positive होता है कोzak positive होता है पर तो negative कर देए अब यह 180 यहन्व के जो पाई के बारे है 5 के बारे हम बात हो रही है पहले बतादू मैं आपको cos-θ, cos-θ होता है, इसी तरीके से sec-θ, sec-θ होता है, अब यह सारी चीज़े आगए, यहाँ पर तब्दिल कर दीज़े, जो जो मैंने भी बताया है, वो सारी यहाँ तब्दिल कर दीज़े, बस एक चीज़ यहाँ पर देखेगा, यह cot 450 प्लस θ, जो cot 450 ह है, इसका मतलब यह हो गया, कि आप 2 pi, 360, 360 में यह 450 कॉम कैसे लिखेंगे, 450 हो गया, पहले तो आप इसमें 360 लीजिए, फिर आप 90 लीजिए, कितना बना, 360 प्लस 90, है ना, 360 प्लस 90, यानि कि आप यहाँ बात कर रहे है, 2 pi प्लस pi by 2, 2 pi प्लस pi by 2, प्लस theta, यही तो हुआ, औ 4 pi प्लस pi by 2, यहीं, 5 pi by 2 आ गया, यहीं, odd multiple of 5 pi by 2 आ गया, जैसी odd multiple आ गया, यहीं, आप ने 2 pi, जब pi by 2 के साथ जोड़ा, तो आपको बनता है, 4, 4, 5 pi by 2, 5 pi by 2 बनते ही, आप देखेंगे, कि इसको तो sign, यह change करना चाहिए, इसको change करना चाहिए, लेकिन अब थ्रों सैसमें पेंज बताता हूं, सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको लेखेंगे, कॉट 2 pi plus pi by 2 plus theta, अब यह कॉट, पहले हम केवल इसको लेंगे, इस वाले को, यह वाले को, अगर मैं यहाँ से भी करूँगा, यहाँ से करूँगा, सेम आगे, कैसे इसे मैं बताता हूँ, कि मैं पहले इसको cot 2 pi plus theta कर रहा हूँ 2 pi यहाँ पर आता है यह 2 pi है cot 2 pi plus theta बता है इस coordinate की बात हो रही है तो cot change तो नहीं होगा क्योंकि यह pi n pi पर तो change नहीं होता है cot ही आएगा और pi by 2 plus theta आजाएगा लेकि यहाँ जैसी cot pi by 2 plus theta और जैसे आपको बताया था कि odd multiple जैसे 5 pi by 2 का आता है cot को कर दीजिए 10 और फिर देखिए 5 pi by 2 कहां आता है 5 pi by 2 बतला 4 जो आपने कहा 4 50 यानि 360 पर 90 360 पर यहाँ पर पूरा 360 पर आ गए यहाँ पर हम 90 की बात करें 360 plus 90 यहाँ पर आ रहे है तो यह positive रहेगा क्योंकि अभी 90 तक ही है 0 से 90 की बात हो रही है तो यह all positive यह आपका 10 theta आएगा चाहे इसमें लिजे चाहे इसमें लिजे 10 theta ही आएगा तो यह वाला जो term है यह आपका 10 theta आएगा है आपर अब देखिए यहाँ पर जाम ने किया है कि यह 1 है तो यहाँ पर आजाते है वही काम करेंगे all school to college बढ़िया रहता है कि इसको 0 pi इसको pi by 2 और इसको 3 pi by 2 लिख दें और आपको यह पता ही है pi 180 होता है, pi by 2 90 होता 3 pi by 2 270 होता है तो यहाँ पर क्योंकि 270 वाला term आ रहा है तो क्यों न हम इसको भी लिख दें 270 हो गया, यह 180 हो गया यह आपका 90 हो गया और यह आपका 0 तो है और तो 360 भी कर देते है 2 pi भी कर देते है ठीक, क्योंकि 360 वाला term भी आ रहा है इसलिए मैंने लिख दें sin 180 प्लस theta जहाँ पर आप यह 180 देख रहे है यानि कि यह वाले term पहले मैं वाले term करता हूँ जिसमें conversion नहीं होगा तो sin 180 प्लस theta conversion नहीं होगा 180 प्लस theta इसका मतलब यहां की बात कर रहे हैं 180 प्लस theta sin 180 प्लस theta यानि कि यहां पर पहले तो pi है यह pi वाला term है इसमें कोई conversion नहीं होगा और sin 180 प्लस θिटा यहाँ पर केवल all school to college यहाँ पर 10 केवल positive होता है तो पहले तो आप इसको minus कर दीज़े यह minus sin θ होगे फिर cos 90 प्लस θिटा पर आईए cos 90 प्लस θिटा क्या बोलता है cos 90 प्लस θिटा यह बोलता है cos 90 मतलब pi by 2 इसका मतलब cos को पहले sign करना पड़ेगा पहले cos को sign कर दीज़े तो यह sign हो जाएगा मैं इसको ऐसे करके बताता हूँ sin 180 प्लस θिटा जैसे मैंने आपको बताया sin 180 प्लस θिटा आपका minus sin θिटा को कोई conversion नहीं आ रहा है उसके बाद cos 90 प्लस θिटा cos आईए पहले 90 यहाँ पर दीग गया आपको सौन में आ गया कि यह sign होगा यह sign होगा उसके बाद sin 90 प्लस θिटा यहाँ पर आईए sin 90 प्लस θिटा यहाँ आप यहाँ की बाद कर रहे हैं तो sin तो positive रहेगा तो sin θिटा कर दीजे इसको इसके बाद आईए 10 270 माइनस θिटा 270 यह होता है इसके पीछे आ रहे हैं आप 270 में कुछ माइनस किया 10 अब यह मैंने कहा था 3 πाई बाई 2 जहां 2N प्लस 1 πाई बाई 2 दिखाई दे वहाँ पर आप पहले 10 को तो कॉट कर दीजे अब आते हैं नेगेटिव या पॉजिटिव साइन पे क्योंकि यह 270 माइनस θिटा हो रहा है और यह 10 पॉजिटिव होता है तो यह कॉट थीटा ही रहेगा और नेगेटिव भी हो यहाँ पर आजाए यह कॉट 360 माइनस θिटा अब यह 360 है 360 माइनस कर रहे हैं आप यहाँ पर इस sin 360 माइनस θिटा पर sin 360 माइनस θिटा sin 360 माइनस θिटा मतलब यहाँ की बात कर रहे है 360 माइनस θिटा अब 360 है तो 2 पाई वाला टम है तो इसका मतलब sin तो sin ही रहेगा इसमें कोई chain ही होगा conversion ही होगा तो यह sin ही रहेगा अब 360 माइनस थीटा यहाँ पर नीचा आ जाएए, क्योंकि इस जगा पर है, यहाँ के ल कॉस्ट पॉजिटिव होते हैं, तो माइनस कर दीजे, अब यहाँ यह कॉस्ट प्लस थीटा, गॉस्ट प्लस थीटा इस जगा की बात हो रही है, इसका मतलब यह 2 पाई वाला टर्म है कॉस है, और यहाँ पर सारेट पॉजिटिव होते हैं, तो यह कॉस्ट थीटा होते हैं, यहाँ पर है कॉस्ट प्लस थीटा, यहाँ पर आईए, सबसे पहले देखें, 273 पाई बाई टू है, इसका मतलब साइन को फेले कॉस्ट में बदल दीजे, और 270 प्लस थीटा, मतलब कॉस्ट पॉजिटिव होता है, तो इसमें माइनस कर दीजे, यह माइनस कर दीजे, अब देखें, उपर माइनस से यह तो प्लस हो गया, नीचे माइनस से नीचे माइनस से प्लस हो गया, अब देखें क्या क्या करता है, साइन थीटा, साइन थीटा, उसके बाद, यहाँ पर ले लिए कोजेक थिटा को मैं साइन थिटा उपर ले गया इसके बाद ये कॉस थिटा है अब ये कॉट थिटा है कॉस थिटा बाई साइन थिटा और ये है कॉस थिटा बाई साइन थिटा तो कॉस से कॉस गया कॉस से कॉस गया साइन से साइन गया साइन से साइन गया वना जा इसको आप बताना है कि यह 2-4 थीटा बनेगा क्या बनेगा तो कि आहां स्कूल टू कॉलेज सबसे पहले अब देखिए इतना हम सीख चुके हैं सीधा यहां पर कर देंगे देखिए पाइबाई टू दिख रहा है तो सैक को पहले kozak में बदल दी और pi by 2 plus theta, यानि कि इस जग़े की बात आ रही है sec है, यानि cos की बात हो रही है तो sign यहां positive होता है, बाकी negative होता है तो minus kozak theta लेखे हैं यहां पर आईए sec, pi by 2 plus theta sec मतलब cos की बात हो रही है तो यहां पर जैसी आएंगे pi by 2 plus theta अच्छा पैब उड दिख रहे तो पहले तो आपको स्को सेक करणा पड़ेगा सेक यहाँ पー यहाँ और यहाँ पर क्यल साइन पॉसski होता है सेक और कॉस दोनों यहाँ पर नेगेटिव होते हैं यहाँ पर मैनस कोजक धिता करते हैं क्या बना 1 प्लस 1 प्लस यह बना कॉट थीटा यह बना माइनस और माइनस प्लस हो जाएगा प्लस कोज़एक थीटा यह हो गया? यहाँ पर आईए यह वाला 1 प्लस कॉट थीटा तो था ही यहाँ पर क्या बना? माइनस कोज़एक थीटा अब आप देखें यह है A, यह है B यह है A-B तो A-B और A-B तीसरा है नेक्स वारा जो सवाल है इसमें है 1090-theta 5th है 1090-theta 90-theta sin-theta sin-180-theta 360-theta 90-theta अब देखे 1090-theta सीधे इसमें अब मुझे समझ में आ रहा है और आपको भी कि जहां 90 दीखे पहले 10 को कौट कर दी 90-theta मतलब आप यहां की बात कर रहे इस जगह की बात कर रहे यहां सारे positive होते है तो theta कर दो positive रहेगा अब आईए sec 180-theta 180 दिख रहा है तो sec तो secure रहेगा change नहीं होगा 180-theta मतलब आप इस जगह की बात कर रहे है यहां पर आप देखे कि यह sign positive है तो इसको minus कर दीए अब यह sin minus theta sin minus theta होता minus sin theta यहाँ पर आए sin 180 plus theta 180 जहां दिखा इसका मदब sin ही रहेगा 180 plus theta 180 plus theta मतब यहाँ बात कर रहे हैं यहाँ पर sin positive नहीं होता negative होता तो minus कर दीजेए को और 360 minus theta यहाँ 360 दिखा इसका मदब यह cot ही रहेगा 360 minus theta मतलब इस जगह की बात कर रहे हैं और यहाँ पर क्या होता है केवल cost all school to college केवल cost positive होता है ताकि negative होता है तो इसको minus कर दीजा फिर cosec 90 minus theta यहाँ 90 दिख गया मतलब cosec sec में बद देगा अब 90 minus theta cosec 90 minus theta मतलब इस जगह की बात हो रही है सारे positive होते हैं तो sec theta अब यह minus minus plus हो गया यह minus minus plus हो गया इसका मतलब answer तो plus में आने वाला है अब देखिए क्या क्या कट रहा है cot theta से cot theta sec theta से sec theta sin theta से sin theta 1 बचा हो सारे cancel होगा next है आपको इसमें prove करना है sin square pi by 18 sin square pi by 9 sin square 7 pi by 18 और sin square 4 pi by 9 जब इसको जोड़ेंगे तो बनेगा 2 इसको जोड़ेंगे तो बनेगा 2 इसमें बस यह थोड़ा ध्यान रखना है कि ऐसे सब जब सवाल आते है तो इस सवालों में कोई ना कोई जो एक term है वो दूसरे term में तबदील हो जाता है जैसे आप pi by 18 को लीजे इस pi by 18 को हम लिख सकते है pi by 2 minus 4 pi by 9 मतलब अगर आप करना भी चाहें जैसे pi by 18 है आपको नहीं समझ में आता तो आप क्या करेंगे इसको मैंने पहले भी आपको बताया है कि इसको करने का तरीका बहुत आसान अगर आपको समझ में नहीं आता है यह बहुत practice से आता है तो pi by 18 है इसको आप क्या करीए pi by 18 लिखे और इसको 180 by pi से मड़ी पाय करते है तो आपको degree में समझ में आ जागा कितना हो गया यह? यह 180 18 18 यह 10 दस degree आया 10 degree आप कैसे लिख सकते है? 10 degree आप लिख सकते हैं अब आपको लिखना कितना है, 10 जगरे को 90 के हिसाब से लिखना है, 180 के हिसाब से लिखना है, 3060, 270 के हिसाब से लिखना है, तो 10 है तो 90 तक ही जा पाएंगे, 90 में क्या मैनस करें कि 10 आ जाए, 80, 80 को आप कैसे लिख सकते हैं, आप देखें 4 pi by 9 ने, इसको मैं 180 by pi से multiply करता हूँ यह pi by cancel, 9 to the 18, और 4 to the 18, यह हो गे ना, 80, तो आपने लिखा pi by 2 minus 4 pi by 9, यह क्यों किया, क्योंकि 4 pi by 9 यहापर दिख रहा है, इस pi by 18 को अगर हम तबदील करें, 4 pi by 9 हमें दिख रहा है, तो यह इसके term में change हो रहा है, इसी तरीके से आप इंदुरों को देखें, अगर मैं pi by 9 को यह 7, 7 pi by 18 को लिखना चाहता हूं, तो pi by 9 के term में लिख सकता हूं, क्यों, क्योंकि 7 pi by 18 होता है, pi by 2 minus pi by 9, क्योंकि 9 minus 2, यहने 7 pi, और 9 to 18, इसी लिए, इसको हम लिखेंगे sin pi by 2 minus 4 pi by 9, इसको हम लिखेंगे sin pi by 2 minus 5 by 9, अब आप जानते हैं, जब sin pi by 2 minus theta होता है, तो पहले cos square 4 pi by 9, यह हो जाएगा आपका cos square pi by 9, अब यह sin square plus cos square हो गया 1, यह sin, क्योंकि theta कुछ भी हो, sin square theta plus cos square theta 1 होता है, यहाँ पर भी sin square theta plus cos square theta 1 होता है, 1 plus 1 क्या हो जाएगा 2, यह आपको prove करना था, next वाला है, यह सवाल, इसमें क्या करना है, इसमें आपके पास, sec 3 pi by 2 minus theta, जो भी term आपको दिया हुआ है, इसका prove करना है, कि यह बनेगा minus 1, यह बनने वाला minus 1, तो सबसे पहले इसको समझें, कि यह 3 pi by 2 जहां दिखें आपको, आप sec को kozak में बनन दीए, पहली चीज़ यह करना है, तो इस sec को हम लिखेंगे kozak, यह तो बनन गया, अब 3 pi by 2 minus theta, मतलब हम यहाँ बात करें, और school to college, हम बात करें, 3 pi by 2 minus theta, यहाँ इस quadrant की, 3 pi by 2 minus theta, यहाँ कि इस quadrant मी यहाँ के तो केवल 10 ही positive होता है, इसका मतलब यह negative होगा, यह हो गया, यहला term हो गया, अब sec, sec theta minus 5 pi by 2, इसको मैं बात में deal करता हूँ, प्लस कर देते हैं यहाले को, पहले इसको deal करते, 10, 5 pi by 2, 5 pi by 2 plus theta, जहाँ 2 and plus 1 pi by 2 आ जाए, इसका मतलब 10 तो पहले chord में change हो गई होगा, अब 5 pi by 2 जो होता है, अगर आप 5 pi by 2 को देखें, यह 3 pi by 2 है, यहाँ पर फिर 5 pi by 2 बनेगा, इस 5 pi by 2 का अगर नहीं समझ में आ रहा है तो 5 by 2 के साथ 180 by pi से डिवाइड कर देखें, यह आपका बनेगा 90 और 45, 450 जिगरी की बात हो रहे हैं, 450 जिगरी कितना होता है, 360 में, आप क्या कर रहे हैं, 90 जोड रहे हैं, इस जगह की बात कर रहे हैं, यहाँ सारे के सारे positive होता है, all positive होते हैं, यह सारे की उपाजिटिव ह बनेगा 10 आपका कॉट बनने वाला है लेकिंग ये साइन चेन नहीं करेगा क्यूंकि आप बात कर रहे हैं को फाइब टू प्लस थीटा अच्छा ठीक है ये गलत हो गया वहाँ तो यहां पर तक यह साइन पॉजिटिव होता है ये माइनस कॉट ठीक यह वाले और यह वाले को अब सबसे बड़ी दिक्कत इसमें आ रहे है कि theta minus 5 pi by 2 है तो पहले तो इसको हमको उस form में change करना पड़ेगा जो हम जानके को हम क्या करेंगे इस sec पहले minus बाहर ले लिए और इसको लिख दीजे 5 pi by 2 minus theta ठीक minus लेकर ने कर सकते हैं अब sec minus theta या cos minus theta होता है cos theta 5 pi by 2 minus theta सबसे पहले जहां 5 pi by 2 दिखा आप इसको बगएर देखे बगएर जाने बस सीदा कोजेक लिख दीजे sec कोजेक में change होता है sec किसमें change होता है कोजेक में होता है यहां तो हो गया अब 5 pi by 2 minus theta आप देखते है 5 pi by 2 क्या है यह है 5 pi by 2 minus theta इसका मतलब आप first quadrant की बात कर रहे है 450 minus की बात बात कर रहे है तो इसका मतलब यह positive रहेगा यहां तक हो गया अब आईए इस वाले पे इसमें भी यही करेंगे सबसे पहले 10 लेंगे minus बाहर लेंगे और इस theta minus 3 pi by 2 को 3 pi by 2 minus theta करना है अब 10 minus theta होता है minus 10 theta यह 3 pi by 2 minus theta अब 3 pi by 2 है इसका मतलब 10 cot में change होना है अब sine कैसे बनाएंगे 3 pi by 2 minus theta 3 pi by 2 यह होता है 3 pi by 2 minus theta यानि के 10 तो यहां positive है तो यहांपर पर आएगा minus cot theta minus cot theta अब देखे यह होगा minus cos square theta और plus cos theta अगता मैंनस कोस्टीट नथे टूंब है कि मैंनस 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 थीथा मैं इसको एकस को सूआ यह माइनस कोट स्कुर्ट थिटा माइनस कोट स्कुर्ट होता है यहां पर है आपको बताना है प्लस भी cos a plus b बताना है cos plus cos c equal to 0 तो यह कैसे करेंगे आपको दिया हुआ है inner triangle abc जाने कि आपके पास एक triangle है आप जानते हैं किसी भी triangle में अगर हम तीन angle लें a plus b plus c यह किसके बराबर होता है एक्स और से डिग्रियाने pi तो यह c को इतर ले आई है तो यह क्या बनेगा a plus b यह बनेगा pi minus c दोनों साइड ले लिजिए cos cos a plus b equal to cos pi minus c cos pi minus c cos 180 minus theta क्या होता है all cool to college 180 यहां होता है 180 minus theta cos क्योंकि यहाँ पर sin के और positive होता है cos यह होगा minus और क्योंकि pi है तो change नहीं करेगा यह आपको conversion नहीं होगा तो cos c बनेगा यह cos a plus b यहाँ पर है आप इसको यहाँ ले आईए तो यह जगा cos a plus b plus cos c equal to 0 next में है cos a plus b by 2 equal to sin c by 2 इसी triangle में यह बताना है तो सब चीज़ें हम यहीं से लेंगे अब आप इसमें देखे a plus b plus c यह है x plus c के बराबर यानि की 180 के बराबर triangle का angle sum होता है 180 फिर से c को यह तर ले आईए a plus b क्या बनता है 180 minus c अब divide कर दीजे दोनों side 2 को तो यह क्या बनेगा a plus b by 2 यह 180 by 2 यहने के 90 यह पाइबाइ 2 कर देते हैं पाइबाइ 2 minus c by 2 अब दोनों side लगा दीजे cos अब cos pi by 2 minus theta जहाँ pi by 2 है इसका मतलब cos तो sine में change हो जाएगा pi by 2 minus theta प्या यह आने की यहां की बात कर रहे हैं यह सारे positive होते हैं तो positive रहेगा यह c by 2 यह आपको prove करना था अगरा prove करना है tan a plus b by 2 equal to cot c by 2 बिल्कुल वही तकनीका अपनाएंगे हम a plus b plus c आपका होता है pi a plus b हो जाएगा pi minus c अब दोनों को 2 से divide कर दीजे a plus b by 2 हो जाएगा pi by 2 minus c by 2 अब इसमें दोनों side आप ले दीजे tan जहाँ tan pi by 2 दिख रहा है सीधा सीधी सी बात है कि cot बदलेगा है अब cot pi by 2 minus c by 2 यहाँ pi by 2 minus c by 2 यहाँ पहले coordinate की बात हो रही है तो यहाँ पर sign चेंड नहीं होगा sign positive रहेगा यह आपका cot c by 2 आगया tan a plus b by 2 हो गया cot c by 2 यह प्रूव करना था आपको next में है a, b, c, d जो a, b, c, d है these are the angles of a cyclic quadrilateral taken in order prove that तो cyclic quadrilateral क्या होता है ऐसे कर आप quadrilateral ले ले और यह a है, यह b है, यह c है, यह d है अब इसमें cyclic quadrilateral का मतलब होता है कि यह in का sum होगा जैसे a, b, c, d ले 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 तो a और c का sum होगा 180 degree a plus c का sum होगा 180 degree यह पाई और b और d का sum होगा 180 degree यही cyclic quadrilateral की property है अब यहाँ पर क्या करेंगे हम इस जगा पे हम इसको ऐसे लिख देंगे पाई इस a को यहाँ ले जाएगे तो यह जाएगा पाई माइनस a इक्वल टू c इसमें क्या करेंगे यह वाले में हमको प्रूफ क्या करना है हमको प्रूफ करना है cos 180 minus a, cos 180 plus b, cos 180 plus c 90 plus d यह जो है मिलके 0 बनाएगे तो पाई माइनस a को हम c कर देते हैं और इसको यहाँ वाले को क्या करेंगे इसमें b को इदर ले आएगे तो पाई, यह पाई माइनस d हो गया b दोनों साइट कॉस ले लीजे यह कॉस से हो गया दोनों साइट कॉस लेंगे, यहाँ भी कॉस लेंगे तो पाई माइनस d हो गया कॉस दी यहां तक हो गया अब आईए cos 180 माइनस से cos 180 माइनस से आपने cos c लिखा हुआ है इसकी जब आप cos से लिख दीजे cos 180 प्लस भी इसको भी देखते हैं पहले यहां पर cos 180 प्लस c यहां पर भी आ जाते हैं और sin 180 sin 180 90 प्लस d अब आप देखें all score to college cos 180 प्लस πाई अचवा जहां 180 180 180 दिख रहा है 180 180 यहां तो chain ली होगा cos नहीं होगा cos का आपका यहां पर आएगा मैं इसको लिखता हूँ cos 180 माइनस a की जगह हमें लिख दिया cos c यह cos c हो गया अब दूस्रे प्लस b cos 180 plus B मतलब आप इस जगह की बात कर रहे है यहां मतलब तो cos negative होगा तो negative लिख दीजे और cos C नहीं होगा तो cos C रहेगा cos B अब इधर पर आईए है यह वाला है cos 180 plus C cos 180 plus C फिर से यहां पर negative होगा क्योंकि आप इस coordinate की बात कर रहे हैं यह तो negative होगा और क्योंकि cos 90 plus C तो cos C हो जाएगा यहां पर आईए आप minus है sin 90 plus D 90 यहां दिख गया इसका मतलब पहले तो आप इसको cos कर दीजे 90 plus D मतलब इस जगह की बात कर रहे हैं आप यहां पर क्या sign positive होता है और sign वाकिए है तो positive रहेगा तो cos D आजाएगा अब इसको करते है cos C minus cos B minus cos C minus cos D तो क्या गया बना इसमें cos C cos C तो हट गया आपके पास आया minus cos B minus cos D minus cos B minus cos D अब इस cos D पे ज़रा आईए यहां पर दिखे cos pi minus theta आपका cos B है cos और cos pi minus theta क्या होता है आईए ज़रा यहां पर cos pi है यह पाई minus theta क्या होगा यह होगा minus cos D क्यूंकि आप यहां की बात करें यहां तो sign positive होता है यह तो negative हो जाएगा cos B की जगा आप minus cos D लिख सकते हैं इसकी जगा हम लिखेंगे minus यह जगा plus minus minus plus यहां पर cos D minus cos D था ही यहां पर यह वाला इन दो कार दीजिए 0 आजाएगा find X for the following equation cos 90 plus theta है plus X cos theta into cot 90 plus theta यह है बराबर sin 90 plus theta तो cos X है तो sec बन जाएगा 90 दिख रहा है आपको यहां पर pi by 2 है तो sec बन जाएगा 90 plus theta फिर से all school to college तो यहां पर क्या है cosac cosac और sin तो positive होते है 90 plus पे इस जगा पे तो sec theta रहेगा यहां X रही है रखेए cos रखेए cos 90 plus theta 90 plus theta की यहां बारे में बात हो रही है 90 दिख रहा है तो पहले तो 10 कर दीजिए क्योंकि आपर क्या sin positive होता है तो यह नेगटिव हो जाएगा तो यहां तक हो गया is equal to is equal to sin 90 plus theta sin 90 plus theta sin 90 plus theta पे आईए यहां पर इस जगा की बात हो रही है पहले तो sin 90 जहां दिखे वहां cos कर दीजिए और क्योंकि यहां sin positive होता है इसलिए positive रहेगा तो आपको क्याके मिला अब यहां पर आते है यह आपका 1 by cos है यह आपका है plus x यह cos है और इस minus sin theta को आप लिख जेते है minus sin theta by cos theta और यह किसके बराबर है? cos theta यह cos cos कट गया यहां पर आए 1 by cos minus sin equal to c x भी है यहां पर अब एक काम करिए इस x, s को यहां रख दीजे इदर और इसको 1 by c minus c कर लिए तो यह बनेगा 1 minus c square by c x into s तो चली रहा है x into s 1 minus c square क्या होता है? 1 minus cos theta क्या होता है? sin theta by cos theta तो इससे क्या बना? एक sin से आप एक sin काट दीजे sin theta by cos theta है तो x क्या हो जाएगा? sin theta by cos theta यह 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 10 theta x आगे आपका 10 theta अब है x cot 90 plus theta plus 10 90 plus theta sin theta coset 90 plus theta यह है बराबर 0 x की वादी निकाले तो यहां पर सबसे पहले क्या करेंगे? यह x को रखे cot 90 plus theta cot 90 plus theta 90 plus theta all school to college अब आप देखें cot का 90 है तो पहले तो 10 कर दीजिए इसको ठीक? और क्योंकि 90 plus theta मतलब यह coordinate की बात में हो रही है तो यहां sin positive होता है तो उसको negative कर दीए plus 10 90 plus theta 10 90 plus theta 10 90 दीख रहा है इसका मतलब यह court हो जागा है सबसे पहले तो अब negative positive क्या होगा? 10 90 plus theta फिर से यही बात आएगी 90 plus theta is cot and Michael sin positive होता है तो उसको negative कर दीए और sin theta यहां पर है sin theta आपके पास है अब plus cos theta भी आजाए cos theta cos theta cos theta cos theta cos 90 plus theta cos theta cos theta cos theta यहां पर positive होते है तो यह ब्रापर 0 से क्या बनता है यह है minus x sin theta की जगा sin theta by cos theta 10 theta की जगा sin theta by cos theta लिग जीए यह है minus cot theta की जगा cos theta by sin theta sin theta यहां पर है minus sec theta वैगा cos theta लिग जीए equal to 0 इस sin को इस sin से हटा दीज़े minus x sin theta by cos theta यह अगर बनाना है तो इस तरफ ले जाएए, यह माइनस माइनस है, दोनों जाके आपके यहाँ पर प्लस हो जाएगी, यह माइनस है, इस जगा पे, और यह आपका प्लस है जाएगी, तो इस जगा ले जाएए, यह तो आपका C बनेगा, इस जगा पर जाके यह माइनस बाई C बन जाएगी, तो यह होगा 1 minus 1 minus c square by c, 1 minus cos square theta क्या होता है? sin square theta, cos theta नीचे है, यह x into sin theta by cos theta, इसको यहाले जाहिए, यह cos theta उपर sin theta नीचे, sin theta से sin theta cancel हो गया, cos theta से cos theta cancel हो गया, एक sin theta बज़ गया, x वे जाएगा sin theta. prove that, tan 720 minus cos 270 minus sin 150 cos 120, यह होता है एक बड़े चाल, तो यह तो आपका 720 10 4 pi है, आप ध्यान रखेगा 10 n pi, 10 pi, 10 2 pi, 10 3 pi, यह सारा 0 होता, पर यह ध्यान रखेगा, और cos का 2 n plus 1 pi by 2, यह नहीं कोई भी और pi by 2 आएगा, यह 0 होगा, वस यह ध्यान रखेगा, ओके, तो अब आप यहाँ पर आईए, पहले 10, यह तो 4 pi है, इसको लिखेगे, 270 आप 3 pi by 2 जानते है, यहाँ पर sin 150 है, sin 150 को क्या लिख सकते है, इसको अभी बताता हूँ, cos 120 क्या लिखेंगे, cos pi by 2 plus pi by 6, क्यों अभी मैं बताता हूँ, पहले तो यह देख लिए, 10, 4 pi 0 हो गया, और cos 3 pi by 2 0 हो गया, इसको तो अटा दीगे, अब यह multiplication में है, यह multiplication में है, 150, 150 को अगर आप pi के terms में लिखना चाहें, तो कैसे लिखेंगे, 150 को pi के terms में लिखना चाहें, तो आप क्या करते हैं, मैंने आपको जो समझाया था, यहां डिगरी तो हमें 150 मिल गई लेकिन हम इसको πाई के टम में लिखना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे अब से बड़िया तरीका 150 लीजे और इसको multiply कर दीजे πाई बाई 180 से ठीक, πाई बाई 180 अब यह कड़ गया और 3, 5 is a 15 3, 5 is a 15 और 3 3, 6, 18 तो 5, 5, 6 आगया यह 5, 5, 6 है यह 5, 5, 6 है कॉस 120 क्या है यहां पर sign लेगे जा अब इसको हम थोड़ा सब बनाएंगे इसको कॉस 120 है कॉस 120 है 120 इंटू 5, 180 करेंगे क्या बनता है 0 से 0 गया यह अब 2, 3, 3, 4, 12 3, 6, 18 यानि इसको आप 2 से भी कार सब लेएं तो 2 बाइ 3 पाइ आया तो कॉस को 2 बाइ 2 पाइ बाइ 3 लिखिए यहां तक ठीक है अब यह क्या हुआ यह है पाइ sin पाइ माइनस पाइ बाइ 6 यह फाइ पाइ बाइ 6 हो गया कॉस इसको कैसे लिख सकते है इसको लिख सकते है पाई माइनस पाई बाई तरी हो गए नहीं अब देखें साइन अब यहाँ पर आ जाएगे है all school to college साइन पाई माइनस पाई बाई 6 क्या होता है पाई मतलब यह माइनस पाई बाई 6 से पहले तो यह पाई है पाई है कुछ चेंड लिगा साइन शाइन नहीं रहेगा और क्योंकि यहाँ साइन पॉजिटिव होता तो यह साइन by by 6 हो जाएगा फिर यहाँ पर आईए कॉस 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 पाई मैंनस 5 6 अच्छा यह पाई बाइ यह आया है 2 1 2 6 2 6 1 6 2 2 5 2 5 5 5 3 को 120 है तो इसको हम cos pi-pi by 3 pi-pi by 3 लिख सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है हम यापर करते हैं इसको cos क्योंकि pi है कोई change नहीं होगा इसको आप सीधा cos pi-pi by 3 अब आए यहाँ पर cos pi- यहाँ pi-pi by 3 cos यहाँ में negative हो जाएगा cos यह negative हो जाएगा cos pi by 3 अब cos यह आया है sin 30 degree यह है cos 60 degree minus बाहर है अच्चाई यहाँ देखिए 0 minus 0 के बाद यह minus था नहीं है यह minus बाहर आगया तो यह minus और minus यह plus हो गए यह हाफ sin 30 half होता है cos 60 भी half होता है half-half कितना हो गए 1 by 4 यह 1 by 4 आजाएगा next वाले में है आपका sin 780 sin 480 plus cos 120 sin 150 तो 780 को कैसे लिख सकते है 720 plus pi by 3 720 plus 60 यह हो गया sin को हम लिख सकते है यह क्योंकि 480 है 480 को कैसे लिख सकते है 3 pi minus pi by 3 यह 3 pi अगर आप 180 को 3 से multiply करेंगे तो क्या बनता है 540 540 में अगर आप 60 घटा दे 5400 सी हो जाएगा 120 को आईए 120 को कैसे लिख सकते हैं 120 को लिख सकते हैं 1 यह तो 90 plus 30 लिख सकते है 5 by 2 plus 5 by 6 आगया और जैसे पिछले बार देखा था इसके पहरे सवाल में 150 को हमने कैसे लिखा था 150 को जब हमने 5 by 80 किया था तो यह बना था आपका 3 5s of 15 हुआ था और 3 6s of 18 हुआ था 5 5 by 6 था तो इसका हम 5 minus 5 by 6 लिख सकते हैं वह यहाँ पर हुआ है अब आईए सबसे पहले sin 4 pi जहां 4 pi दिख गया इसका मतलब यह है कि अच्छा इसमें यह भी देखना पड़ेगा all school to college 4 pi है तो sin sin ही रहेगा और 4 pi है मतलब आप जब odd यहाँ pi आता है यहाँ की बात कर रहे है तो यह positive रहेगा sin 3 pi minus pi by 3 जहां sin 3 pi है इसका मतलब sin ही रहेगा 3 pi minus pi by 3 मतलब sin तो positive है तो sin pi by 3 होगा अब cos pi आईए cos pi by 2 जहां pi by 2 दिख जाए वहाँ इसका sin में बदल दीए और अब आप देखिए pi by 2 plus pi by 6 यहाँ पर इस कोड़ेंट की बात हो रहे है यहाँ तो sin positive होता है cos negative होता है तो minus sin pi by 6 होगा यहाँ पर sin pi minus pi by 6 यहाँ पर sin positive होगा और pi में कुछ चेह नहीं होगा तो sin pi by 6 मतलब sin sin ही रहेगा तो क्या बना sin pi by 3 into sin pi by 3 यहाँ पर minus है sin pi by 6 होता है half root 3 by 2 root 3 by 2 होता है 3 by 4 1 by 2 1 by 2 1 by 4 3 minus 1 by 4 यहाँ निकि 2 by 4 यह जाएगा half next में है sin 780 sin 120 cos 240 और sin 390 जैसे भी भी हमने देखा इसमें 4 pi में मतलब 720 में आप 60 add कर दीजे sin ही होगा sin 120 को हम pi by 2 plus pi by 6 लिख सकते है 90 plus 30 लिख सकते है cos 240 है यह 180 में आप 60 जोड दीजे pi by 240 180 में आप 60 जोड़ेंगे तो यह आपका pi by 3 है ओके फिर यहाँ पर sin 390 है तो 180 में आप 30 जोड़ेंगे 180 में इतना जोड़ेंगे 360 में 360 में 30 जोड़ेंगे तो pi by 6 जोड़ेंगे 2 pi में यहां तक हो गया अब देखे 4 pi है तो sin तो sin ही रहेगा तो सारे के सारे positive तो sin pi by 3 रहेगा pi by 2 जहां देखे sin को पहले तो cos बें पर देखे pi by 2 plus pi by 6 sin यहाँ positive होता है तो कुछ sin चेंड नी होगा cos pi by 6 हो जाएगा यहाँ पर आईए cos pi plus pi by 3 अब cos pi plus pi by 3 इस coordinate की बारें बात होई यह pi होता है इसका मतलब यहाँ tan positive होता है बागे तो negative होता है तो पहले तो cos को आप negative कर दीजे pi है तो cos cos ही में रहेगा cos pi by 3 हो जाएगा अब sin 2 pi plus pi by 6 pi है 2 pi की बारें बात हो रही है यानि कि आप इस जगह पे यहाँ पर आगए इसको plus करेंगे यहाँ पर plus ही रहेगा और क्योंकि 2 pi है तो sin cos में बदलेगा नहीं sin pi by 6 आगए इसकी वाली होती होती root 3 by 2 इसकी वाली होती root 3 by 2 यह भी half यह भी half अभी जो पिछला सवाल देखा बिल्कुल वैसे हाँ आप आएगा sin 600 cos 390 cos 400 sin 150 600 है 600 का कैसे करेंगे अब आप यह जानते है 3 pi केतना होता 540 540 में आप 60 आड़ कर दीजिए 390 360 में कितना आड़ करेंगे 30 आड़ करेंगे 480 480 मतलब 540 में से 3 pi में से आप 60 घटा दीजिए 150 मतलब आप 180 में से 30 घटा दीए अब आप देखिए 3 pi इसको इस तरी के देखते है all school to college सबसे पहले देखिए यहाँ sin 3 pi है यहाँ 2 pi है यहाँ 2 pi है इसका मतलब कोई भी conversion नहीं होने वाला है तो सबसे पहले यहाँ sin यहाँ cos यहाँ cos और यहाँ sin रख दीजिए इसमें कोई conversion नहीं होने वाला है यहाँ तक ठीक है अब आप pi by 3 पे आईए 3 pi प्लस pi by 3 आने की यह है आपका 0 यह pi यह 2 pi यह 3 pi 3 pi का यह बार है इसलिए मैं 3 pi लिख रहा हूँ अब 3 pi प्लस pi by 3 यहाँ तो 10 positive होता है तो negative कर भीजिए यह इसको sin pi by 3 लिख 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 cos 2 pi 2 pi 2 pi में प्लस करेंगे सारे positive होते है तो cos 5 by 6 आ जाए गया cos 3 pi minus 5 by 3 3 pi यह है 3 pi मैं मैंनस जाए cos negative होगा है minus cos 5 by 3 sin pi minus 5 by 6 अब pi यह अपर है minus 5 by 6 sin तो positive है sin 5 by 6 इनकी value क्या है यह है root 3 by 2 यह root 3 by 2 यह आपका half sin आपके पास है minus 1 आए गाए next है 10 225 cot 405 10 765 cot 675 तो इसमें क्या करेंगे 225 क्या होता है 100 c में 455 जोड़ दीजे 100 c में 455 जोड़ेंगे cot 405 क्या है 180 यह आपका हो गया 360 360 में 455 जोड़ दीजे cot 675 4 pi में से 45 मैंस कर दीजे अब 10 pi यहाँ पर आप देखेंगे यह pi है 2 pi है 4 pi है 4 pi है इसका मतलब कोई भी conversion नहीं होगा कोई भी 10 cot नहीं बदलेगा अब pi प्लस pi by 4 क्योंकि आप बात कर रहे हैं जो third quadrant की third quadrant में 10 positive होता है तो 10 10 ही रहेगा 10 pi by 4 आजाएगा यहाँ पर आप बात करें cot 4 pi माइनस 5 by 4 यानि कि आप fourth quadrant की बात कर रहे हैं वहाँ पर cable all school to college अगर आप देखा जाए तो वहाँ पर cable cost positive होता है तो cot negative हो जागा यह negative हो जाएगा यह 10 cot है यह 10 cot है यहाँ पर negative हो आगया दोनों को कार्डी जे 0 हो जाएगा